नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका CHIRAG CLASSES के ऑनलाइन यूट्यूब चैनल के ऊपर। तो फ्रेंड्स कैसे हो आप लोग? आशा करता हूं आप सब बढ़िया होंगे। तो फ्रेंड्स आज का ये वीडियो आप सभी के लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाला है। ये वीडियो 2024 वाले कैंडिडेट और 2025 वाले दोनों कैंडिडेट के लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाला है। इस वीडियो के अंदर हम बात करने वाले हैं SSC GD भर्ती 2024-25, ठीक है, आरटीआई का जवाब, ठीक है, आरटीआई का क्या जवाब आया था, कितने फॉर्म भरे गए, कट ऑफ कितना बढ़ेगा, 2024 का जो कट ऑफ है वो कितना बढ़ेगा, इसके साथ साथ 2025 में Competition कितना देखने को मिलेगा, कट ऑफ कितना ज्यादा बढ़ेगा, ठीक है, और फोर्स वाइज आपका फॉर्म कितने भरे गए, कब तक आपका एग्जाम कंडक्ट करवा लिया जाएगा, सारी जानकारी इस वीडियो के अंदर मैं आपको देने वाला हूं। तो ये वीडियो आप सभी के लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाला है, वीडियो के लास्ट तक बने रहे। और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कीजिएगा, जिससे भर्ती से संबंधित नई नई जानकारी आपको सबसे पहले मिल सके। तो चलिए फ्रेंड्स शुरू करते हैं। तो वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको बता देता हूं, अगर आपका physical कट ऑफ को लेकर, सॉरी फाइनल कट ऑफ को लेकर कोई भी डाउट है, ठीक है, इसके साथ साथ कोई अन्य वैकेंसी को लेकर कोई भी डाउट है तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए, मैं प्रत्येक बच्चे का रिप्लाई देता हूं। आपको बताना है कि सर मेरे इतने नंबर है, मैं इस स्टेट से बिलोंग करता हूं, मेरा पीएसटी पीटी कट ऑफ से इतना नंबर ज्यादा है, मेरा ये एरिया है, सारा कुछ आप बताइए, ठीक है, मैं आपको प्रत्येक बच्चे का रिप्लाई दूंगा। इसके साथ साथ कोई भी आपका डाउट आप पूछे, मैं प्रत्येक बच्चे का रिप्लाई देता हूं। इसके बाद में वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता देता हूं, अगर आप भी SSC GD भर्ती 2024-25 यानी जो नई वाली वैकेंसी है, अगर इसकी तैयारी में लगे हुए हैं तो यहां पर किरण पब्लिकेशन की बेस्ट बुक मार्केट के अंदर आ चुकी है। यहां पर आप देख सकते हैं सब्जेक्ट वाइज सामान्य ज्ञान, मैथमेटिक्स, Reasoning और हिंदी, चारों बुक आपको चैप्टर वाइज बुक रहने वाली है। चारों बुक आपकी टीसीएस पैटर्न के ऊपर रहने वाली है। प्रत्येक बुक के अंदर आपको 2013 से लेकर 2024 तक के जितने भी एग्जाम हो चुके हैं उनके सारे सवाल मिल जाएंगे विद सॉल्यूशन के साथ। इसके साथ साथ अगर बात करें सामान्य ज्ञान वाली बुक के बारे में तो इसके अंदर 2190 प्लस ऑब्जेक्टिव टाइप के क्वेश्चन मिलेंगे विद सॉल्यूशन के साथ। इसके बाद में अगर बात करें मैथमेटिक्स तो इसके अंदर 2200 प्लस, Reasoning के अंदर 2190 प्लस और इसके साथ हिंदी के अंदर 2190 प्लस ऑब्जेक्टिव टाइप के क्वेश्चन मिलेंगे विद सॉल्यूशन के साथ। तो इससे क्या आपकी तैयारी और भी ज्यादा बेहतर हो जाएगी। और फ्री के अंदर प्रत्येक बुक के अंदर स्केच कार्ड भी दिया गया है, अगर आप इसको स्केच करते हैं तो आपको मॉक टेस्ट लगाने का भी मौका मिलेगा, ठीक है। चारों बुक का COMBO पैक मार्केट के अंदर आ चुका है, ठीक है। अगर एक बुक आप परचेज करना चाहते हैं तो एक सौ पच्चीस रुपए में ये मार्केट के अंदर आपको मिलने वाली है, ठीक है। तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इन सभी बुक का लिंक दिया हुआ है, जाइए परचेज कीजिए और अपनी तैयारी को और भी ज्यादा बेहतर बनाइए। तो ठीक है फ्रेंड, चलिए आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं आरटीआई के बारे में। तो यहां पर आप देख सकते हैं ये है आपके ऑफिशियल आरटीआई, ठीक है। SSC GD भर्ती 2024-25 के रिगार्डिंग ये आरटीआई लगाई गई है और इसके अंदर क्या-क्या सवाल पूछा गया है ये भी मैं आपको बताने वाला हूं, ठीक है। आरटीआई यहां पर पूरा नाम वगैरह यहां पर दिया गया है। इसके बाद में अब यहां पर आप देख सकते हैं ये आरटीआई कब रिसीव हुई है, 8 अक्टूबर 2024 को। अब यहां पर फ्रेंड्स मैं आपको बताया गया, बता देता हूं इस आरटीआई के अंदर क्या-क्या सवाल पूछे गए थे, ठीक है। तो यहां पर आप ध्यान से देखोगे ये आरटीआई अभी रिक्वेस्ट आगे फॉरवर्ड कर दी गई है, ठीक है। आरटीआई में 2 से 3 सवाल पूछे गए थे, इसकी रिक्वेस्ट आगे फॉरवर्ड कर दी गई है। अब यहां पर आप ध्यान से देखोगे तो इसके अंदर क्या सवाल पूछे गए ये आप ध्यान से देखिएगा। तो यहां पर सबसे पहला जो सवाल पूछा गया था इसके अंदर यह पूछा गया कि how many total form are filled in SSC GD recruitment 2025, यानी 2025 के भर्ती के अंदर कितने लगभग फॉर्म भरे गए। फ्रेंड्स एक चीज मैं आपको क्लियर कर देता हूं, इस वैकेंसी के अंदर मेरे हिसाब से मैं आप, आपको बता रहा हूं लगभग यहां पर 40 लाख के करीबन यहां पर फॉर्म अप्लाई हुए, ठीक है। इससे ज्यादा फॉर्म अप्लाई नहीं हुए क्योंकि 35 लाख से आपके तेरह बारह से तेरह तारीख को लगभग 35 लाख के करीब फॉर्म अप्लाई हो चुके थे। इसके बाद में लगभग आपके 40 लाख फॉर्म यहाँ पर लगभग आप अगर मानते हैं लास्ट डेट तक तो आपके 40 लाख तक फॉर्म अप्लाई हो चुके हैं। इसके बाद में how many total form are fill up category wise in SSC GD 2025, मतलब SSC GD के अंदर कैटेगरी वाइज कितने फॉर्म भरे गए ये भी यहां पर आरटीआई के अंदर पूछा गया था। इसके बाद में how many total form are filled in SSC GD recruitment 2025 all force wise, यानी 2025 का जो रिक्रूटमेंट है SSC GD का, इसके अंदर टोटल फोर्स वाइज कितने फॉर्म अप्लाई हो चुके हैं ये सारी जानकारी हमें बताइए। मतलब ये तीन से तीन सवाल यहां पर सॉरी चार सवाल पूछे गए। इसके साथ लास्ट आपका एक सवाल पूछा गया था कि when will the SSC GD 2025 exam be held, मतलब SSC GD का 2025 का जो एग्जाम है वो कब तक यहां पर कंडक्ट करवा लिया जाएगा। तो ये चार सवाल आपके पूछे गए थे, ठीक है। अब फ्रेंड्स मैं आपको बता देता हूं इनका रिप्लाई का, ठीक है। तो यहां पर फ्रेंड्स अभी तक इनका कोई रिप्लाई नहीं आया है। अभी क्या ये आरटीआई अभी अभी डाली गई है, इसका रिप्लाई लग, आने में लगभग 10 या 15 दिन का समय लग सकता है। ये डिपार्टमेंट के पास जाएगा, डिपार्टमेंट इनका संज्ञान लेगा और यहां पर इनके बारे में एक एक रिप्लाई देगा, ठीक है। रिप्लाई कहां मिलेगा मैं ये भी मैं आपको बता देता हूं। रिप्लाई यहां मिलेगा, यहां पर जो रिमार्क दिया हुआ है यहां पर रिप्लाई आएगा और इसके अंदर आपको बताया जाएगा कि भाई कितने फॉर्म भरे गए हैं, क्या Competition है। फ्रेंड्स मैं आपको एक चीज क्लियर कर देता हूं, यहां पर जो SSC GD भर्ती 2024-25 है, इसके अंदर आपका 2023-24 वाली वैकेंसी से Competition आपको कम देखने को मिलेगा। अब यहां पर कम देखने को कैसे मिलेगा वो मैं आपको बता देता हूं। यहां पर क्या है कि जो 2023-24 है एसएससी SSC GD 2024 चौबीस वाली वैकेंसी है जिसका physical चल रहा है, ठीक है। इसके अंदर क्या हुआ था, जो पीईटी पीईटी और पीएसटी कट ऑफ थी वो बहुत ही ज्यादा देखने को मिली थी। बच्चे जितना मतलब आशा नहीं कर रखे थे उससे भी उनके आशा से विपरीत उनको कट ऑफ देखने को मिली थी, ठीक है। तो इससे क्या हुआ, बहुत सारे कैंडिडेट हताश हो चुके हैं और इन्होंने SSC GD भर्ती 2025 वाला फॉर्म भी नहीं लगाया, ठीक है। इस वजह से यहां पर इसका Competition बहुत कम देखने को मिल रहा है, ठीक है। अभी लगभग इसके अंदर आशा करते हैं लगभग 40 लाख के करीबन फॉर्म अप्लाई हो चुके हैं। और यहां पर आप सोच रहे होंगे कि सर 40 लाख बहुत ज्यादा है, तो फ्रेंड बहुत ज्यादा नहीं है। अगर आप पिछली वैकेंसी को देखेंगे तो लगभग उनके अंदर 70 लाख किसी वैकेंसी के अंदर, किसी वैकेंसी के अंदर 55 लाख फॉर्म भरे गए, तो ठीक है, तो इतने फॉर्म भरे गए। अभी आपके जो लगभग ये 2024-25 वाली वैकेंसी है इसके अंदर तो बहुत लगभग 40 लाख के करीबन फॉर्म भरे, मतलब ऑल जितनी भी वैकेंसी है उनसे बहुत कम फॉर्म भरे गए, क्योंकि यहां पर बच्चे हताश हो चुके हैं इतनी ज्यादा मेरिट को देखते हुए। अब यहां पर एक सवाल यह भी आता है कि सर 2025 वाली जो भर्ती है इसमें कट ऑफ कितना देखने को मिलेगा, कितना हम टारगेट करके चले, ठीक है।
तो फ्रेंड्स अगर आप SSC GD भर्ती 2025 वाली वैकेंसी की अगर आप तैयारी कर रहे हैं तो अगर आप यूआर कैंडिडेट हैं, ठीक है, तो आप लगभग यहां पर मैं आपको बता देता हूं 145 नंबर, ठीक है, अगर आप हिंदी स्टेट से आते हैं 145 नंबर आप टारगेट करके चलिए। इतने नंबर अगर आप फाइनल तक आप लेकर आते हैं तो आपका सिलेक्शन कोई नहीं रोक पाएगा। ये टारगेट आप लेकर चलिए 2025 वाली वैकेंसी के लिए, ठीक है। अब यहां पर आप सोच रहे होंगे कि सर 2024 वाली वैकेंसी है, इसका जो फाइनल कट ऑफ है वो कितना ज्यादा बढ़ सकता है। तो SSC GD भर्ती 2024 वाली अगर फाइनल कट ऑफ की बात करें, अगर आप हिंदी स्टेट से बिलोंग करते हैं, अगर आप हिंदी स्टेट से बिलोंग करते हैं तो आप जैसे हिंदी स्टेट कौन कौन से, जैसे राजस्थान, उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, हरियाणा, दिल्ली, यहाँ का कट ऑफ बहुत ज्यादा देखने को मिलता है। अगर आप इन स्टेट से बिलोंग करते हैं तो लगभग आपका कट ऑफ 7 से 8 नंबर प्लस अगर आपका है कट ऑफ से, ठीक है, physical कट ऑफ से, तो आप अपने आप को सेफ समझ सकते हैं, ठीक है। अगर आप नॉन हिंदी स्टेट से अगर आप बिलोंग करते हैं और आपके लगभग 5 नंबर भी प्लस है, ठीक है, 5 नंबर भी, 4 या 5 नंबर प्लस है, तो भी आप अपने आप को सेफ समझ सकते हैं। इससे ज्यादा आपका कट ऑफ नहीं बढ़ने वाला, क्योंकि यहां पर क्या है, जो पीईटी पीएसटी कट ऑफ है 2024 वाली वैकेंसी का, वो ऑलरेडी बहुत ज्यादा देखने को मिला है, ठीक है। इसमें ये ज्यादा देखने का कारण क्या है, ये इसका कारण ये है कि जो आपका मेडिकल कट ऑफ है वो जारी नहीं हुई थी, इस वजह से आपकी जो पहली कट ऑफ थी वो ऑलरेडी बढ़ा दी गई थी, ठीक है। इसके अब यहाँ पर फाइनल कट ऑफ है वो आपका इतना ज्यादा नहीं बढ़ेगा, क्योंकि आपने देखा होगा कि जो 100 बच्चों का physical हो रहा है, ठीक है, 100 बच्चों, शुरू में 100 बच्चों का हो रहा था, उसमें लगभग 20 बच्चे, 20 बच्चे physical, मेडिकल और डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन इस प्रोसेस को पास कर रहे थे। अब यहां पर 140 बच्चों का प्रतिदिन यहां पर जो physical, मेडिकल और डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन हो रहा है, तो लगभग यहां पर 50 से लेकर 60 बच्चे, 50 से लेकर 60 बच्चे यहां पर ये तीनों प्रोसेस क्लियर कर पा रहे हैं। बच्चे यहां पर अभी रनिंग क्लियर नहीं कर पा रहे हैं, ठीक है। तो इस वजह से आपका जो Competition है वो बहुत इस बार जो कट ऑफ है 2024 का अब इतना ज्यादा नहीं बढ़ने वाला, ठीक है। अब फ्रेंड्स आपको कमेंट बॉक्स में बताना है कि सर हम हमारा इस स्टेट से हम बिलोंग करते हैं, हमारी ये कैटेगरी है, हमारा ये एरिया है और हमारा पीईटी पीएसटी कट ऑफ से इतना नंबर ज्यादा है, तो क्या हमारा सिलेक्शन हो सकता है या नहीं हो सकता। आप कमेंट कीजिए, मैं प्रत्येक बच्चे का रिप्लाई दूंगा। तो फ्रेंड्स फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।